jharkhand में दो सीटों पर उपचुनाव हो रहा है। इस वक्त मैं बेरमो विधानसभा क्षेत्र में हूं और हमारे साथ भाजपा के प्रत्याशी और दो बार विधायक रह चुके योगेश्वर महतो बाटुल जी हैं। वो अभी तैयारी कर रहे हैं, आज चूँकि अष्टमी का भी दिन है और वो अब जनसंपर्क के लिए निकलने वाले हैं। हमारे साथ वो खुद मौजूद भी हैं। सर, सबसे पहले तो आपको शुभकामनाएं कि आपको पार्टी ने तीसरी बार जो है फिर से उम्मीदवार बनाया है।
नहीं, उम्मीदवार तो पांचवी बार बनाया है, दो बार चुनाव हार गए एक अलग विषय है, लेकिन पार्टी ने हमको पांच बार कैंडिडेट बनाया। और ये भी बात है कि पहली बार लगातार 20 साल के अंतराल में पार्टी ने विश्वास किया और हम इस चीज़ सीट को पार्टी को हमने दिया और पार्टी के झोली में आया, तब से आ, लगातार हम चुनाव लड़ रहे हैं 2005 से। और
2005 में आप पहली बार जीते भी थे सर।
जी, पहली बार 2005 में हम साढ़े नौ हज़ार वोट से जीते थे। और आगे बताइए कि आप क्या जानना चाहते हैं हमसे?
हम लोग ये समझना चाह रहे हैं कि बेरमो की जो जनता है इस बार किस तरीके से प्रत्याशियों को देख रही है, या फिर जब आप लोग जनसंपर्क के लिए जा रहे हैं, चूँकि ये उपचुनाव है, उपचुनाव में अक्सर ये देखा जाता रहा है। पिछली दफ़ा जब आप लोगों की सरकार थी 2014 से 19 तक जो सरकार चली रघुवर दास जी के नेतृत्व में, उसमें ज़्यादातर जो उपचुनाव की सीटें थी वो विपक्ष ही जीत रहा था। अभी आप लोग विपक्ष में हैं, जनता आप लोगों को किस तरीके से?
देखिए, जो वर्तमान सरकार है, दस महीना हो रहा है, दस महीना के अंदर में जो उन्होंने वादा किया जनता से, बेरोजगारों से, पारा शिक्षक से, आंगनबाड़ी केंद्र से, ये टोटल वादा खिलाफी किया। पारा शिक्षक अब ठगा ठगा महसूस कर रहे हैं, आंगनबाड़ी केंद्र ठगा ठगा की महिलाएं ठगा ठगा महसूस कर रही है। जो रोजगार बोला था कि हम पाँच लाख रोजगार देंगे, पाँच लाख रोजगार तो दूर की बात, बोला था कि हम पाँच हज़ार और सात हज़ार रुपया ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट को हमने पाँच हज़ार रुपया बेरोजगारी भत्ता देंगे, वो भी कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है। एक बार तो मुख्यमंत्री बोल दिए कि पाँच हज़ार रुपया सालाना देंगे। उसके बाद में आप जो हमारा कृषि आशीर्वाद योजना किसान का चल रहा था, एक महत्वाकांक्षी योजना किसान को समृद्ध करने का, किसान को एक सहारा दे करके उठाने का, वो भी वो भी वो भी योजना बंद कर दिया गया। एक रुपया में जो हमारा चा ये था महिलाओं के नाम पर रजिस्ट्री, उसको भी बंद कर दिया गया। हम लोगों के कार्यकाल में बड़ी बड़ी जो योजनाएं चल रही थी, या यूँ कह सकते हैं कि बड़ी योजना हो चाहे छोटी योजना हो, जब सरकार का ट्रेजरी बंद है तो सारा काम बंद है। एक इंच काम आगे बढ़ा नहीं, नया ईंटा एगो तो गाड़ा ही नहीं, बल्कि बड़ी बड़ी हमारे दो दो सड़क बन रहा था वो बाधित है, कई पुल बन रहे थे वो बाधित है। आपका जैना मोड़ से यहीं से लेकर के डुमरी तक पथ का विशेष मरम्मती का था वो अभी तक मरम्मती नहीं हुआ, डेढ़ साल पहले हमने किया। कई एक पेयजलापूर्ति योजना चल रहा है हमारे विधानसभा क्षेत्र में करीब करीब 200 करोड़ के आसपास का, चाहे वो फुसरो नगर परिषद हो, बेरमो प्रखंड के 18 पंचायत का मामला हो, चाहे बेरमो प्रखंड के औरमो का मामला हो, चाहे वो चांपी चलकरी, चांपी का तो मैंने चलिए पानी चल रहा है, अंगबाली का पानी चल रहा है, मायापुर चांदो सैंतीस करोड़ का जो योजना है वो जो गति होना चाहिए योजना का नहीं है। पिछड़ी का अभी तक गति नहीं हुआ है। जैना मोड़ में फेज टू का काम चल रहा था वो बाधित हुआ है। और चंद्रपुरा में चंद्रपुरा पर प्रखंड का एक पंचायत का काम चल रहा था वो भी बंद हो गया है। इस तरह से महत्वाकांक्षी योजना पेयजलापूर्ति योजना जो डीएमएफटी फंड का है वो भी राज्य सरकार का वो उसमें नहीं है, सीधे वो जिला में आता है, सीधे तौर पर जिला में जिला।
बाटुल जी, ये सब सारी चीज़ें जो आप गिना पा रहे हैं, दरअसल राज्य सरकार तो लॉकडाउन और कोरोना का हवाला दे रही है और ये सर्वविदित भी है। बेरमो में आप जो राजेंद्र बाबू की जो विरासत थी, उनके निधन के बाद अब चूँकि ये चुनाव हो रहा है, अगर हम सही हैं तो तकरीबन छः बार वो विधायक चुने गए यहाँ से। आप चूँकि उनके बेटे लड़ रहे हैं चुनाव, कैसे मात देंगे आप इन चीज़ों को लेकर के? जनता क्या समझे कि जनता को तो मुख्यमंत्री और उनका सारा मंत्रिमंडल जो है समझा रहा है कि भाई कोरोना के कारण जो है हम विकास कार्य ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं।
देखिए, कोरोना के कारण, कोरोना ठीक है दो महीना तीन महीना ये एक पीक पर था, उस समय की बात मान सकते हैं, लेकिन जब लॉकडाउन एक तरह से लगभग खुल गया था उसके बाद से तो काम शुरू होना चाहिए, वो भी शुरू नहीं हुआ है। उसके बाद में आप देखिए कि ये लगातार जो अभी प्रत्याशी जो लड़ रहे हैं, उन्होंने पिछला चुनाव सिंपैथी के आधार पर और धन बल के आधार पर चुनाव जीता। इस बार में उसके पुत्र हैं, उनके पुत्र के बारे में सबको लोगों को पता है कि वो क्या करने वाले हैं, उनका क्या विजन है। वो अभी कहते चल रहे हैं कि राजेंद्र बाबू के अधूरा कामों को पूरा करेंगे। हम तो उनसे कई एक बार पूछ रहे हैं, उसका जवाब वो नहीं दे रहे हैं। हमने कहा कि भाई राजेंद्र बाबू ने कौन सा ऐसा बड़ा योजना, कौन सा ऐसा योजना धरातल पर उतारा है जो अधूरा है और पूरा करेंगे, हैं? उसके बाद में आगे का क्या आपका उनका क्या सपना है, कभी तो उन्होंने सपना दिखाया नहीं। हमने पेयजल का, रोड का, बड़े बड़े पुल पुलिया का, हम पहली बार जब जीते तो उस समय दामोदर में एक पुल नहीं था, आज पाँच पाँच पुल हमारे कार्यकाल में खड़ा हुआ, बीच में वो नौ से चौदह रहे, एक पुल नहीं बना सके। खांजो नदी में एक पुल नहीं बना सके, छः छः पुल बन करके तैयार है, सभी गाँवों को हमने जोड़ा है। और उसी तरह से उसी तरह से जो है जरीडीह प्रखंड में एक लाइफ लाइन जो है बयालीस किलोमीटर का रोड, पचासी करोड़ का रोड लगभग बन करके तैयार है। हाँ, वो काम आ, रुका हुआ है। अभी दांतू से लेकर के और कठारा जरंगडी और सिल्ली साड़म से लेकर के करगली गेट तक जो है रोड, वो भी लगभग 105 करोड़ का रोड है, वो भी बाधित है। तो ये सारी बड़ी योजना आने वाले दिन में इतना तक ही हमारा यहीं जैना मोड़ में जो है टूल रूम टेक्नोलॉजी पार्क के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का अढ़ाई सौ करोड़ की योजना जिसके लिए हमने 20 एकड़ ज़मीन दिया है, वो अभी तक चालू नहीं हुआ। हमारे बगल में वो शिशु मंदिर के बगल में इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए हमने दस एकड़ ज़मीन दिया, उसका टेंडर हुआ, अभी तक वो इंजीनियरिंग कॉलेज चालू नहीं हुआ है। ये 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 सारी योजनाएँ हमारा दो पेयजलापूर्ति योजना जो हमारे विधानसभा में ये 22 पंचायत पेयजल जल, जलापूर्ति योजना हमको उतारने का सपना है, जिसका डीपीआर बन रहा था, वो डीपीआर को खटाई में डाल दिया गया। चंद्रपुरा का तेरह पंचायत और जरीडीह प्रखंड का नौ पंचायत, ये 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 नौ और बाईस पंचायत का हो जाएगा तो हमारा विधानसभा पूरे jharkhand में के इक्यासी विधानसभा में पेयजल के मामले में पूर्ण आच्छादित हो जाएगा।
बाटुल जी, अच्छी बात है कि आप योजनाओं का नाम गिना रहे हैं और विकास की बातें कर रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से सिंपैथी के नाम पर वोट लेने का एक प्रयास किया जा रहा है और सबसे पहले कांग्रेस पार्टी का टिकट जो है एक घर में तय हुआ, फिर बाद में पार्टी के द्वारा फाइनल किया गया, और आप लोग जो परिवारवाद का जो आरोप लगा रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कि जनता जो घर से एक टिकट तय किया गया था और पार्टी ने फिर टिकट किया, जनता भी क्या टिकट काट देगी, भेजेगी उनको विधानसभा?
देखिए, ये वंशवाद नहीं चलने वाला है ज़्यादा दिन। वंशवाद अब ख़त्म हो रहा है। लोक लोकतंत्र में आज के दिन में सारे लोग समझ रहे हैं और उन्होंने 26 साल में जो दिया है वो भी लोग समझ रहे हैं और हमने जो 10 साल के कार्यकाल में दिया है वो भी लोग देख रहे हैं। इसलिए अब वो जनता को वो गुमराह करके, ठग कर करके, सिंपैथी और आंसू बहा करके आप वो वोट नहीं ले सकते हैं। और हम समझते हैं कि आ, आ, एक तरह से कांग्रेस के प्रत्याशी को लोगों ने अनौपचारिक रूप से जो है वो आ, नकार चुका है।
तो आप 26 साल बनाम अपना 10 साल की बात कर रहे हैं लोग।
बिल्कुल बिल्कुल, हम तो बराबर बोल रहे हैं कि 26 साल बनाम 10 साल आज भी चुनौती है, आज भी चुनौती है। हमसे वो फेस करें, आमने सामने रहें, वो भी रहें और हम भी रहें। हम एक एक चीज़ों को गिनाएंगे, वो गिना करके जरा दिखावें।
अच्छा बाटुल जी, एक सवाल जो चूँकि पिछले विधानसभा चुनाव का जो परिणाम निकला, चूँकि आप लोग सरकार में थे और काफ़ी उम्मीदें भी थी आप लोगों की, लेकिन बावजूद इसके कि मुझे जो सम याद है तकरीबन तिरसठ हज़ार के आसपास आपका वोट आया था, पच्चीस हज़ार का मार्जिन था, राजेंद्र बाबू जो जीते थे अठासी हज़ार लगभग उनका वोट था। ये जो बड़ा मार्जिन है पच्चीस हज़ार वोटों का, विधानसभा में बहुत बड़ा मायने रखता है, इसको कैसे आप पाटेंगे?
देखिए, आप तो सबसे पहला जान लीजिए कि उस समय आजसू और हमारा गठबंधन नहीं, नहीं था, जिसके जिसके कारण भी हमको नुकसान झेलना पड़ा। उस समय बाबूलाल मरांडी हमारे साथ नहीं थे, बाबूलाल मरांडी का नॉमिनल कैंडिडेट था, उन्होंने भी कुछ वोट काटा। आज बाबूलाल जी हम लोगों के पार्टी में आ गए हैं, आज आजसू के साथ हम गठबंधन में लड़ रहे हैं। तो हम समझते हैं कि और उससे जो एक जनता में मैसेज गया है, और आज के दिन में उनके जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं उन पर कोई सिंपैथी उनपथी नहीं है, उनके उनके एक, उनका सब लोग जान रहा है, वो हम अपने मुंह से नहीं कहेंगे, लोग कह रहे हैं, लोगों का काम वो अपना है, उनको भी देखा है, इसलिए किसी भी कीमत पर हमको नहीं लग रहा है कि उनको लोग स्वीकार करेंगे। और जो गांव में जब हम जा रहे हैं प्रचार प्रसार में, लोगों से संपर्क कर रहे हैं, जनसंपर्क में, उनके बॉडी लैंग्वेज से, उनका चेहरा का इम्प्रेशन से ये कह रहा है कि चुनाव हमारे पक्ष में आ रहा है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल वो आपके पार्टी से जुड़ा हुआ है, मैं जो हम फील कर पा रहे हैं, हो सकता है मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन जिस तरीके से पार्टी दुमका पे फोकस्ड की हुई है ज़्यादा, आपको लगता है कि बेरमो में भी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और जो बड़े नेता हैं वो आएँ, ज़्यादा कैंप करें इस तरीके?
ऐसा नहीं है, दुमका और हम ये दोनों सीट को हम एक चुनौती के तौर पर लिए हैं और दोनों सीट पर पार्टी के सारे ताकत हमारे संगठन के लोग लगे हुए हैं और हम लोग दोनों सीट जीतेंगे, इसमें कहीं बट किंतु नहीं।
तो ये बाटुल जी थे जो बेरमो से चुनाव लड़ रहे हैं और यह कह रहे हैं कि इस बार सिंपैथी के नाम पे कोई वोट बेरमो में नहीं पड़ने जा रहा है, बल्कि 26 साल जो राजेंद्र जी के जो शासनकाल में जो यहाँ पे काम हुआ और इनके शासनकाल में जो मतलब कि 10 साल में जो काम हुआ, 26 साल बनाम 10 साल की लड़ाई है और विकास के नाम पर ही बेरमो की जनता वोट करेगी।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.